हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Online Pathshala में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सामान्य विज्ञान के कुछ प्रश्नों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, परमाणु विखंडन प्रक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है, यानी परमाणु विखंडन के दौरान जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसका प्रयोग कहाँ किया जाता है। चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है विद्युत निर्माण में। परमाणु विखंडन से ऊर्जा, जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसका प्रयोग विद्युत निर्माण में किया जाता है। और विद्युत निर्माण में जो नाभिकीय संयंत्र होते हैं उनमें फ्यूजन जो प्रक्रिया है विखंडन के द्वारा ऊर्जा उत्पन्न होती है। और इसमें जो विखंडन जो पदार्थ होता है, जिस धातु का प्रयोग किया जाता है वो है यूरेनियम, यानी यूरेनियम के विखंडन से ऊर्जा उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन है, राइनो वायरस के संक्रमण से कौन सा रोग होता है? चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है जुकाम। जो जुकाम होता है वो मौसमी फ्लू है और ये राइनो वाइ जो राइनो वायरस होता है उसके संक्रमण के कारण होता है। और जो ये राइनो वायरस है वो सर्दी के समय, सर्दी के मौसम में अधिक प्रभावी होता है। अगला क्वेश्चन है, आंख का कौन सा भाग आंख में रंग का निर्धारण करता है? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है आयरिस। आयरिस जो है वो आंख में रंग का निर्धारण करता है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी तक किस संचार माध्यम से पहुंचती है? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है विकिरण। विकिरण के माध्यम से सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी तक पहुंचती है। ये सं, ये ऊष्मा का माध्यम है। और जो चालन और संवहन है ये भी ऊष्मा के संचरण के माध्यम है। चालन का जो चालन माध्यम है ऊष्मा संचरण का, ये धातुओं में प्रयोग होता है और जो संवहन है ये द्रवों में। अगला क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है मेंडलीफ। मेंडलीफ को आवर्त सारणी का जनक भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी किस पर आधारित है? चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है परमाणु संख्या। परमाणु संख्या पर आधारित है आधुनिक आवर्त सारणी, जिसमें पहली जो परमाणु संख्या जिस, जिसका पहला तत्व है हाइड्रोजन। कमेंट में लिख के बताइए कि आवर्त सारणी का दसवां तत्व कौन सा है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पादप हार्मोन पौधे की वृद्धि में सहायक होता है? चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है ऑक्सिन। ऑक्सिन एक पादप हार्मोन्स है जो पौधे की वृद्धि में सहायक होता है। और इसमें जो फ्लोरोसिस हार्मोन है इसे फूल खिलने वाला हार्मोन्स भी कहते हैं। ये सभी के सभी पादप हार्मोन्स हैं। अगला क्वेश्चन है, हरित बाली रोग का संबंध किस फसल से है? चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है बाजरा। जो हरित बाली रोग है ये मुख्यतः ये मुख्य रोग है बाजरे का। जो बाजरा फसल है ये एक मोटे अनाज के रूप में इसे देखा जाता है और ये उच्च लोह तत्वयुक्त फसल है और इसका उत्पादन सूखे क्षेत्रों में होता है जहाँ पर पानी की कमी होती है, जैसे भारत में राजस्थान और मध्य प्रदेश का पश्चिमी क्षेत्र, वहाँ पर इसका काफ़ी उत्पादन होता है।
अगला क्वेश्चन है, टिक्का रोग का संबंध है। चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है मूंगफली। मूंगफली का प्रथम प्रमुख रोग है टिक्का रोग। अगला क्वेश्चन है, सार्स रोग के लिए उत्तरदायी है। चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है विषाणु। सार्स एक विषाणु जनित रोग है। अगला क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है M S Swaminathan. M S Swaminathan को कहा जाता है भारत में हरित क्रांति का जनक। ये भारत के प्रमुख कृषि वैज्ञानिक है। कमेंट में लिख के बताइए कि हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, जीव विज्ञान का पिता, पिता किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है अरस्तु। अरस्तु को कहा जाता है जीव विज्ञान का पिता। ये यूनानी चिंतक रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, आनुवंशिक क्रियाओं का संचालन कौन करता है? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है डीएनए। डीएनए आनुवंशिक क्रियाओं का संचालन करता है। और अगर आप डीएनए की फुल फॉर्म की बात करें तो डीएनए की फुल फॉर्म है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन ने किया था प्राकृतिक चयन के सिद्धांत का प्रतिपादन। इनकी एक प्रमुख पुस्तक है जिसका नाम है प्रजातियों का उद्भव। अगला क्वेश्चन है, आनुवंशिक प्रयोग मेंडल द्वारा किस पौधे पर किए गए थे? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है मटर। मटर के पौधे पर सर्वप्रथम मेंडल ने आनुवंशिक प्रयोग किए थे जिसमें उन्हें उन्हें बहुत सारी विषमताएं दिखी थी। अगला क्वेश्चन है, स्तनधारियों का हृदय कितने कोशों का होता है? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है चार कोश। जो चार कोश है वो निलय और अलिंद के रूप में विद्यमान होते हैं। जैसे दो अलिंद होते हैं, दायां अलिंद और बायां अलिंद, और दो निलय होते हैं, दायां निलय और बायां निलय, यानी टोटल चार हुए। तो जो स्तनधारियों का हृदय होता है वो चार कोशों में विभक्त होता है। अगला क्वेश्चन है, कोशिकाओं के समूह को कहा जाता है। चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है, सही उत्तर है ऊतक। कोशिकाओं का समूह कहलाता है ऊतक। अगला क्वेश्चन है, रक्त किस प्रकार का ऊतक है? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है संयोजी ऊतक। रा, जो रक्त है वो एक प्रकार का संयोजी ऊतक है जो हमारे शरीर में ऊर्जा और तापमान को नियंत्रित करता है। अगला क्वेश्चन है, किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है पिट्यूटरी ग्रंथि को कहा जाता है मास्टर ग्रंथि, यानी मास्टर ग्लैंड, और यह स्थित होती है हमारे सर में मस्तिष्क के पास।
अगला क्वेश्चन है, भोजन का अवशोषण शरीर के किस अंग द्वारा होता है? चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है छोटी आंत। हमारे शरीर में जो भोजन का अवशोषण होता है वो होता है छोटी आंत के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पोषक पदार्थ हमारे शरीर में त्वरित, त्वरित ऊर्जा प्रदान करता है? यानी अचानक ऊर्जा हमें चाहिए होती तो हम वो हमारे शरीर का कौन सा पदार्थ है? चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट से हमें हमारे शरीर को त्वरित ऊर्जा प्राप्त होती है। अगर हम कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो ये तीन प्रकार का होता है, डाइसेकर, मोनिसेकर, मोलिसेकेराइड, डाइसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड। तो मोनोसेकेराइड जो होता है उसमें ग्लूकोज आता है, जो हमारे शरीर का मुख्य ऊर्जा प्रदायक पदार्थ है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय का स्पंदन एक मिनट में कितनी बार होता है? चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है बहत्तर बार। यानी हमारा जो दिल है वो एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। तेईसवां क्वेश्चन है, विटामिन ए का रासायनिक नाम है। चार ऑप्शन आपके पास और सही उत्तर है रेटिनॉल। विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वो है रेटिनॉल। विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, जिससे हमें स्पष्ट नहीं दिखाई देता है। कमेंट में लिख के बताइए कि विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है। अगला क्वेश्चन है, विटा-, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है विटामिन बी। जो विटामिन बी होता है वो रक्त में घुल जाता है और विटामिन बी और सी यानी दो विटामिन है जो रक-, जो पानी में घुल जाते हैं, रक्त में नहीं पानी में घुल जाते हैं। ये विटामिन घुलनशील विटामिन इन्हें कहा जाता है, विटामिन बी और विटामिन सी को। अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कणों का जीवन काल होता है। चार ऑप्शन है आपके पास और सही उत्तर है 120 दिन। जो लाल रक्त कणों का जीवन काल होता है अधिकतम वो होता है 120 दिनों का। इसका निर्माण होता है हमारे शरीर में अस्थि मज्जा में, जिसे कि बोन मैरो भी कहते हैं। तो दोस्तों आज हमने 25 क्वेश्चन डिस्कस किया। I hope आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And finally thanks for watching.